अगर तुम सच में कुछ करना चाहते हो तो कोई न कोई तरीका निकाल लोगे और अगर नहीं करना चाहते हो तो ना करने के हजार बहाने निकाल लोगे साथियों बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का PBR स्टडी में उमीद है कि आप सभी अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई लिखाई एकदम बढ़िया चल रही है कि लाइफ में अगर किसी इंसान को कुछ करना है वास्तों में दिल से तो वह उसे जरूर करता है मुसीवतें कितनी भी आएं और नहीं करना है तो बहाने बहुत सारे हैं फार इक्जामपल अभी लाइट नहीं है पिछले आदा गंटे से पूरा सिस्टम हमारा जो है एक इन क्यों कि पढ़ाना सिर्फ सरीर से नहीं होता है अगर दिमाग आपका किसी चीज में उल्जा हुआ है डिस्टर्ब हैं आप आप यहां कि कुछ और है बोलेंगे तो इससे अच्छा ना बोलो तभी ठीक है बेकार बोलनें अच्छा चुब रहो आगे सभी चलिए तो कमेंट देख लेते हैं माफी चाहते हैं नो बज़े वाली क्लास नहीं हो पाई सिरो मनी जी आपका कमेंट आ रहा देवरा सिंग पूजा कुमारी सरस्वतीर अठोर गोल्डी सिंग मोहिनी यादो लोकु सिंग पंकज कुमार पृती मोर्या मोहित कुम अगरवाल सनी स्टोनम और बहुत से बच्चों के कमेंट आ रहे हैं सचिन किसी का नाम लेके कोई कमेंट नहीं करेगा चलिए तो आज ये लाइब सेशन नंबर कौन सा है सेवन लाइट नहीं है तो थोड़ा हमारा चेहरा चमक कम लग रही होगी बाकी में नहाया वाया हू तो ये आपकी लक्ष बैच है याद रखना भूलना नहीं इसका नाम मैंने रखा था मंगलवार के दिन बैच बोलते हैं बैच हुआ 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 है सिकेंड समेस्टर आज सात्वा नंबर है लाइब साथ कुछ ना लाइक टाइप की लोग यहां बैठे है अगल वगल थोड़ा वह भी कुछ अपनी अक्टिविटी करते रहते हैं रखाओ तो पकड़ के लिए क्या-क्या है पहले उनको लिख लीजिए समझ लीजिए इसके पीछे कि अब तक क्या-क्या पढ़ चुके हैं मैं अधा मिनिट में बता देता हूं पहली क्लास में इसका किया था बहुत अच्छे से दूसरी क्लास में बौट मास का रूल पढ़ाया था जो कि यह नेक्स चै और चौथी क्लास में आपको भाज्य अभाज्य अपवर्तक समापवर्तक यह सब पढ़ाया गया था दिमाग खोल के सुनेंगे तभी सुनाई पढ़ेगा मेरी आवाज बहुत तेज अभी मैं थोड़ा असी में बोल रहा हूं 100 में नहीं गया अभी 100 में बोलूंग तो और चाटवी क्लास में मैंने प्रेक्टिसर्ट करवाया था जिसमें आपको भाजक्ता नियम पर अधारित अभ्यास से प्रस्म करवाए गये थे है ना और यह सात्वी क्लास है सात्वी क्लास में प्रकृतिक पूर और पूरांग यह पढ़ेंगे प्रकृतिक संख्या पूर्ड संख्या पूरांग संख्या और चाउथा पढ़ेंगे पर्मिय और अपर्मिय ये चाउथा वाला ज़्यादा मेन है इसको इंग्लिस में बोलते हैं नेचुरल नमबर इसको बोलते हैं होल नमबर इसको बोलते हैं इतना टॉपिक आज पढ़ेंगे ठीक है जिनको यह नहीं पढ़ना कुछ और चाहिए वह यहां से जा सकते हैं टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है इसे किरपया करके तो ना बाबू में वर्बाद ना करें इंटरनेट वाले प्यार वाले प्यार वो ध्यान ने भी से शुरूप से कि जिस बाबू की चक्कर में तुम लगे और जिसका रिचार्ज करा रहे हो कभी-कभी बाबा भी निकल जाता है ठीक है तो समझेँ सावधार रहें सतर्क रहें आजकल लोग बाडर पार करके भी मुहंबत निभाने जा रहें और दो दो तिन दिन बच्चों के साथ जा रहें तुम्हें क्या लगता है रिचार्ज कराने तुम्हारी हो जाएगी उसने बहुत कुछ किया कराया है फिर हो चली गई चलें आगे बढ़ें चलिए तो पहला देखिए प्राकृतिक संख्या कामेंट सब के आरें वहाँ भी दिख रहें मुझे कमेंट ठीक है किया होती है गिंती की सभी संख्याएं प्राकृतिक संख्याएं कालाती है ऐसी संख्यां जीने हम गिन सकते हैं यह भहुती हिरूप से महसूस कर सकते हैं वो प्राकृतिक संख्याएं कालाती हैं जैसा कि मैं आल्रेडी आपको बता चुका हूँ अगर देखो साइड में साइड पर्दा नहीं बंधा इधर इसलिए थोड़ा सा ये चमक रहा है मैं इसको खींद दिया ठीक है आओ चलो जैसे महसूस करना मतलब कैसे संख्या को कैसे फिल करोगे उसकी याद थोड़ी है कि आई और दुख होने लगा अंदर में नहीं जैसे मैंने का आप मेरे पास पांच पैन है तो आप कैसे फिल करोगे अगर आपने कभी पांच पैन देखा है अंधूर सब दिमाग में सेव रहता लगए यहां पांच पैन कैसे होती यह سब कर सकते घ्राव है जैसे मने का कि दिमाग में पीछटर आए यहुँद कर सकते मैं आपको दो Pike मोबाइल अगर मैंने ची üzव मोबाइल लिये तो कि आपके दिमाग क्यों मौबाइल कैसे होगी ना है यह नहीं आएगा ना नहीं समढ़ सकते उचिछी आ मतलब कुछ नहीं न तो जिसमें आप कुछ महसूस कर पा रहे हो ही क्या नेचुरल नंबर है चाहे वो कितना भी नंबर हो और दूसरा ऐसी संख्या जिसे हम गिन सकते हैं ठीक है सुनने को तो गिनोंगे नहीं बस इतनी थारी बाते हैं मोटी-मोटी बाकी मतलब की बात देख संख्या जिनका कोई ने अभिसकार नहीं किया हो किसी ने खोज नहीं किया हो अगर लिखिये पूर्ण संख्या देखो यह चैप्टर कौन सा है पता आपको अध्या तीन है यह अध्या तीन लिख लो चाहे पूर्ण संख्या को बोलते है होल नंबर अधूरे अधूरे से थे हम और उससे मिलके पूरे हो गए यह कौन कह रहा है नेचुरल नंबर किस से मिलके पूरे होते हैं जानते हो जीरो से जीरो से मिलके यह पूरे हो जाते हैं जीरो के बिना यह धूरे होते हैं क्योंकि जीरो के बिना इनका कोई काम नहीं चलता है नमबर जो है जीरो के विन अधूरे हैं क्योंकि कोई बी गिंति अगर आपको बड़ी गिंति लिखनी है तो सुनने की बहुत बड़ी उसमें उप्योगता है ठीक है तो फूर्ण संख्या क्या होती है? तूनने ओको प्रकृतिक संख्याओं के परिवार में सामिल कर देने के बाद जू संख्याओं बनती रोट il थी कि अगला क्या था इसमें एक और सब्सक्राइब अरे मेरा मुह इसलिए बन जाता ना नीचे कुछ लोग डिस्टरब कर रहे हैं पता नहीं क्या करना चाहते हैं अब तुम लोग को दिखा सकता है तो मैं दिखाता है कैमरा मैं होते हैं नीचे कैमरा करके लिखिए इंटीजर नंबर यह क्या है अब यह इंटीजर नंबर क्या होती है एक लाइन में समझ लो कि संख्या रेखा जानते हो ऐसे किते हैं संख्या रेखा देखा होगा कहीं बच्पन में कभी यह नहीं देखा देख लो किसे लाइन होती है इसके बारे बाद में जदा जनकारी बत दाएं और बाएं और कि सभी संख्याएं क्या कहलाती है पुडांग संख्याएं कहलाती है सुन की राइट साइड सभी पॉजटिव इंडिजर होते हैं धन पुडांक होते हैं और बाइट साइड सभी निगेटिव इंडिजर यानि की रिड़ पुडांक होते हैं ठीक है समझ गए सोनम कमेंट आ रहा है खुस्बू सिंग देवेश कुमार जोती मोहनी वर्तिका मुअम्मद आलम अलका सिंग और राजा जी इनका नाम ही है इनका नाम भी बोलना गड़ बड़ है ठीक आगे बड़े चलिए कि चोरी पकड़ा यहां पर अभी थीरे दिरे चलों कि कुछ लोग ना इतने प्रफेफनल चोर होते हैं कि चाहे तुम मतलब कितना भी दिमाग लगा लो कितना भी मतलब बरबाद हो जाओ उसी में लेकिन पकड़ नहीं सकते उन्हें इतने सातिर होते हैं चले आगे अब मेन है पर्मिया पर्मिय संख्या पर्मिया पर्मिय संख्या यानि रेफनल नंबर पर्मिय संख्या यानि रेफनल नंबर ठीक है पर्मिय संख्या क्या होती है मोटी मोटी बात समझिए पहले मतलब मतलब की बाकी सब नहीं ऐसी संख्याएं जिने पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता है वो पर्मिय संख्या होती है जहां क्यू ड़ज नाट इक्वल जीरो या फिर ऐसे लिख सकते हो जहां पी और क्यू क्या है पुडांक है यह और क्यू पुडांक है पी इक्वल जीरो हो सकता है क्यू ड़ज नाट इक्वल जीरो क्यू कभी भी जीरो नहीं हो सकता है ठीक है कि यह आइए देखिए समझ यह जैसे नार्मल जीतनी भी संख्या हैं आप देखते हो वह पर में संख्या होती जैसे मानलो थी encourage लगा जाता बटा-पांच हो गया को क्यूद अधे आधे लिख नों सब्सक्राइब कुक्त क्या है पर में संख्या है लिख लो फटा बढ़ चलो जल्दी उतारो चलो आगे बढ़े हो गया तो पर्मिय संख्याएं भी कई तरह की होती है कई लेबल की होती है जैसे समझना यह तो नार्मल संख्याएं हो कि यहार इन लोगों ने इदम डिश्टाव करके रख करें लोग दो मैं जोद नहीं कोई काम नहीं जाओ भाग आँ सब्सक्राव में पाल जाओ पाल गया है झाल झाल आईए हो गया चले तो अब दूसरे प्रकार की संख्याएं क्या होती है पर्मे संख्याओं में जैसे देखिए दसामलों वाली संख्याएं ठीक है जैसे 0.5 हो गया 3.5 हो गया या कोई भी संख्याओं जो दसामलों में है यह भी क्या होती है पर्मे संख्याओं ही होती है क्योंकि इन्हें भी हम प्यापान क्यू के रूप में लिख सकते हैं ठीक है जैसे देखो यहाँ पर कि नो बटा 11 ना तो नो बटा 11 को देखो यह पर्मिय की बात अभी हम नहीं कर रहे हैं कर दो भी नो बटा 11 पर इसको पर पूप क्यू कर रूप में लिख सकते हैं बोलो कि लेकिन अगर किसी की मन में आए कि भाईया क्या हम ऐसे जो कि ग्यारा अंडर रूट में है बटनो रही है तो क्या इसे लिख सकते हैं यह इन नहीं लिख सकते हैं क्योंकि इसका वर्गमुल तो हटेगा नहीं हटेगा तेक पूर्ठ संक्या आएगी नहीं तो यह इसके परआब नहीं जानी यह पर में हो सकती बट यह नहीं हो सकती समझ रहें ना इसका मुखड़ा दिखना बहुत जरूरी है इंपोर्टेंट वाला जो मेन है समझ गए ना तो बिना पूरी तरह देखे आप डिफाइड नहीं कर सकते हो कि पर्मिय है क्या पर्मिय है तो यह सिकंड टाइप का हो गया फर्श टाइप सिकंड टाइप तीफरे टाइप की भी पर्मिय संख्या देख लो फिर अपर्मिय की बात करते हैं तीफरे टाइप में देखो जैसे कोई संक्या अगर वर्गमूल की अंदर दी गई है ठीक है अगर वर्गमूल के अंदर दी गई है जैसे मालो की अंडर उट चातिफ है और बटा साथ है तक यह पर्मिय संख्या है कि नहीं बताओ बोलो यास या नो बताता हूं समझो अगर इस तरीके की संख्याएं हैं अंडरूट 9 बटा ये मानलो की अंडरूट 169 इनको हम पता है कि इनका वर्गमूल अराम से हटा सकते हैं 6 बटा फात लिख सकते हैं 100 पी अपान क्यू के बराबर है ये इफले क्या ये रेफनल नंबर है ये भी है क्योंकि इसका भी वर्गमूल हम निकाल सकते हैं तो 9 बटा 11 को हम 100 प्यापान क्यूंके बरूप में लिख सकते हैं भाईया तो यह क्या है पर्मिय संख्या है और अगर हमने ऐसे लिखा 7 बटा मालो 18 तो यह रेफनल नमबर नहीं है क्यों क्योंकि इसका जो है वो उस रूप में नहीं लिखा जा सकता है ठीक है चलिए देखिए तो यह डाजनाट इकल पी या पान क्यों कह सकते हैं ठीक है ठीक है बढ़िया है तो यह हो गया इस तरीके की संख्या है जिनका एक प्रकार से वर्गमूल या घनमूल पूरी तरह निकल सके वो पर में संख्या होते हैं नहीं होते हैं जैसे देखो इदर साइड में जैसे मालो यह घनमूल का चिन लगा है तीन चार तीन बटा यहां पर नौँ है तो पताओ यह पर्मिया संख्या है या नहीं बोलो रितू कमेंट आ रहा है खुसबू सिंग जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी कमेंट दिख रहा है देखो यह घनमूल का चिन है इसका घनमूल निकालना है तो आपको पता है इसका गनमूल साथ होगा तो यह सेबन अपान नाइन हो सकता है एंड इसे हम क्यों के रूप का भी कह सकते है कि यह संख्या आपर्मिया भी हो सकती है वक्त वक्त की बात है सेम संख्या अब अर्मी हो सकती है कोई इंसान जो आपके लिए बहुत ही प्यारा था कभी वो कुछ दिन में बहुत ही जानका दुसमन भी बन सकता है क्योंकि जरूरत बड़ी चीज होती है समझ रहों कि नहीं और इस इंसान में इस दुनिया में न इंसानों का जो दुख है वो इंसानों की वज़ा से ही है बाकी और कोई वज़ा नहीं देखो कैसे इनका मतलब समझो अगर यह वर्गमूल का चिन होता घंण मूल का नहीं होता अब यह 343 का वर्गमूल साथ नहीं हो सकता घंण मूल है जनाब वो साथ-साथ का जो है तीन जोड़ा बन मलत तीन-तीन का जोड़े के साथ तो यह ड़जनाट इक्वल पी अपान क्यूँ अब यह आपर मिय हो गया क्या हो गया आपर मिय बैटरी लो हुआ या ओबर लोड हुआ कुछ गड़बर हुआ लो बैटरी चलो समझ में आया तो इन्वेंटर की बैटरी लो हो चुकी है जाद दिर कुछ चलेगा नहीं ठीक है लाइट आ नहीं रही है और मुझे कहना पड़ेगा फिलहाल के लिए दिख रहा है ऐसे भी कुद्धर चला दूं लेकिन या लाइट नहीं आएगी तो हम लोग के लिए बड़ी दिक्कत हो जाएगी रात में जीना उसकिल हो जाएगा और लाइट वैसे आएगी लेकिन कहीं खराब है तो फिर आज के लिए इतना ही माफी चाहते है साथियों द काफी दिक्कत चल रही है इस समय डिश्टर चल रहा जिंदगी में भी कुछ चीजें हैं उल्जा रही हैं जो कुछ लोग हैं जो उल्जा के भी रखे हैं